हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। iOS 17.6 का RC वर्जन फाइनल रिलीज हो गया, यानी कि अब जो है फाइनल स्टेबल वर्जन आपको देखने मिलने वाला है बहुत ही जल्दी, क्योंकि ये फाइनल स्टेबल वर्जन ही है। RC वर्जन जो होता है फाइनल स्टेबल वर्जन ही होता है, लेकिन यहाँ पे अपडेट का साइज अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ा है। क्यों ऐसा है, क्या है, वो सब बताऊंगा मैं आपको, और इसमें क्या कुछ हमको नया देखने मिलने वाला है या नहीं देखने मिलने वाला कुछ भी नया, वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अपडेट की साइज की, तो सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स जीबी का अपडेट है। इतना बड़ा अपडेट इसलिए है क्योंकि जब लास्ट बेटा वर्जन होता है, उसके बाद जब RC वर्जन आता है तो फुल जो iOS system है वो री इंस्टॉल एप्पल करता है, इसलिए इस तरीके का बड़ा अपडेट यहाँ पे पुश करता है। जैसे आप मैक से कनेक्ट करते हो या विंडोज से कनेक्ट करके अपडेट करते हो कंप्यूटर के जरिए से, तो उसमें भी आपको ऐसे ही बड़ा अपडेट देखने मिलेगा। तो यहाँ पे भी ऐसे ही आपको बड़ा अपडेट देखने मिल रहा है। अपडेट से पहले 7.6 ही था क्योंकि बेटा वर्जन पे ही चल रहा था मेरा ये वाला फोन, क्योंकि मेरा iPhone 15 प्लस है। अवेलेबल फ्री स्पेस देख सकते हैं तकरीबन सेवेंटी वन जीबी के आसपास। मोडेम फर्मवेयर देख सकते हैं अपडेट के पहले का one dot seven zero dot zero two. Update के पहले यहाँ पे जो build number था उसके एंड में ये था। इसके बाद मैंने बोला ही था आपको कि RC वर्जन आपको बहुत जल्दी देखने मिलने वाला है, तो RC वर्जन यहाँ पे आ चुका है। मोडेम फर्मवेयर में यहाँ पे चेंज नहीं है, लेकिन आपको 17.5.1 से 7.6 पे जब जाएंगे तो नया मोडेम फर्मवेयर देखने मिलने वाला है। यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस देख सकते हैं अराउंड दो सौ तीन सौ एमबी के करीब कम हो गई है, जिससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। कम भी होती रहती है, बढ़ती भी रहती है, तो ठीक है, कोई बात नहीं। और यहाँ पे build number देख सकते हैं ट्वेंटी वन जी सेवेंटी नाइन। तो जो लोग बेटा वर्जन पे थे वो लोग RC वर्जन कर सकते हैं अपडेट, क्योंकि यही फाइनल स्टेबल वर्जन है। और अगर री रिलीज नहीं करता एप्पल तो आपको जो है बहुत ही जल्दी iOS 17.6 का फाइनल स्टेबल वर्जन देखने मिलने वाला है। अब इसमें बात करते हैं क्या कुछ नया है, तो यहाँ पे एप्पल ने इसके बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया। जनरली हम देखते हैं कि RC वर्जन जब आता है तो यहाँ पे पूरी लिस्ट होती है नए फीचर्स की, लेकिन सरप्राइजिंगली यहाँ पे एप्पल ने कुछ भी जो है मेंशन नहीं किया है, क्योंकि ये वाला जो अपडेट है 7.6 इसके अंदर बहुत ज्यादा नए फीचर्स नहीं। यहाँ कुछ नए फीचर्स है जो हम लोग बेटा वर्जन के अंदर 1 2 3 4 के अंदर डिस्कस करते आए हैं। अच्छे फीचर्स भी है, आपको बेटर ही एक्सपीरियंस होगा 17.5.1 के मुकाबले, लेकिन जो मेन फोकस रहने वाला है वो iOS 18 के ऊपर रहने वाला है। तो इस वजह से यहाँ पे जो इसके रिलीज नोट्स है मैं आपको दिखाता हूँ। इसके रिलीज नोट्स में आप देखेंगे तो ज्यादा करके बग फिक्सेस और रिजॉल्व इश्यूज के ऊपर ही यहाँ पे फोकस किया गया है। तो इसके बारे में ही हम, हम बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो नए फीचर्स मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ और जो फाइनल स्टेबल वर्जन का वीडियो बनाऊंगा मैं जब वो रिलीज होगा तो उसमें आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे RC वर्जन के अंदर क्या कुछ है देख लीजिए। ब्लूटूथ हेडफोन्स जो सही से काम नहीं कर रहे थे, ऑडियो आउटपुट उसमें नहीं मिल रहा था, वो यहाँ पे एप्पल ने रिजॉल्व किया है। iPad Air six generation iPad Pro से रिलेटेड बग फिक्स किया है, जिसमें डिवाइस रोटेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम था। फिर जहाँ पे जो एप्लीकेशन है मार्केट प्लेस में जिसको इंस्टॉल किया लेकिन उसका लाइसेंस एक्सपायर हो गया है, उसके नोटिफिकेशन नहीं आ रहे थे, वो यहाँ पे सॉल्व हो गया है। ऑफलोड एप्लीकेशन को री इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम आ रही थी, वो सॉल्व कर दिया एप्पल ने। नोट से रिलेटेड यहाँ पे एक नोन इशू था जिसका वर्क अराउंड दिया एप्पल ने, वो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है। 7.6 बेटा 2 और बेटा 3 में जिनमें नोट फोल्डर जो है नो फोल्डर अवेलेबल दिखाता था, उसको यहाँ पे फिक्स एप्पल नहीं कर पाया, उसका वर्क अराउंड दिया है, जिसके अंदर आपको नोट्स का जो फोल्डर विजेट है उसको निकालना पड़ेगा और री ऐड करना पड़ेगा और अपडेट करना पड़ेगा डिवाइस को 7.6 बेटा 4 के ऊपर। तो RC आ ही चुका है अभी और आपका प्रॉब्लम यहाँ पे इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं विजेट को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करके। इसके अलावा गाइस यहाँ पे नेटवर्क के अंदर कोई भी चेंज नहीं आया, क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको कि मोडेम फर्मवेयर में कोई चेंज नहीं है, क्योंकि पिछले वाले अपडेट में और इसमें मोडेम फर्मवेयर सेम है, लेकिन आपको चेंज देखने मिलेगा अगर आप 7.5.1 से इसके ऊपर आ रहे हो तो। रही बात यहाँ पे स्टोरेज की, तो जैसे मैंने आपको अभी बताया कि स्टोरेज जो है दो सौ तीन सौ एमबी से घटी है, लेकिन कोई इतनी मुश्किल पेश आने वाली बात नहीं है उसमें। सेटिंग जनरल में जाते हैं, iPhone स्टोरेज में हम चले जाते हैं, यहाँ पे ये देख लेंगे हम कि सिस्टम डेटा जो है कितना, तो एट पॉइंट सिक्स फाइव जीबी यहाँ पे है, जो कि मेरे प्राइमरी डिवाइस है जिसको मैं सबसे ज्यादा यूज करता हूँ, जिसमें ज्यादा होना चाहिए उसके मुकाबले काफी ज्यादा है। वहाँ पे वन पॉइंट जीरो सेवन जीबी रहता है और यहाँ पे एट पॉइंट सिक्स फाइव जीबी है, लेकिन फिर भी काफी ठीक है, इसमें कोई आपको दिक्कत जो है नहीं आने वाली। और इतना एकदम नॉर्मली है, इतना सिस्टम डेटा होता ही है। और सिस्टम डेटा के अंदर अगर आप जाएंगे तो एक चीज मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे साफ तो लिखा है ये फ्लक्चुएटिंग है, यहाँ पे लिखा है कि value will fluctuate according to system needs. जितना रिक्वायरमेंट होगी आपके iOS सिस्टम की उतना इसकी वैल्यू कम ज्यादा होती रहेगी, ये कम ज्यादा होते रहेगा। लेकिन बहुत ज्यादा है तीस जीबी, चालीस जीबी, पचास जीबी तो फिर कंसर्निंग चीज है। जनरल परफॉर्मेंस देखिए दोस्तों ओवरऑल अच्छा है, स्टेबल वर्जन ही है ये, तो इसमें कोई दिक्कत आपको वैसे आनी नहीं चाहिए। कोई ऐप क्रैशिंग वगैरह होगी आगे जाके तो मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा। बाकी यहाँ पे हम देखते हैं परफॉर्मेंस को, तो देखिए परफॉर्मेंस में यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने मिल रहा है। कैसे इंप्रूवमेंट है बताता हूँ। पिछला स्कोर था two six zero two six four two six multi core का और सिंगल कोर का स्कोर सीपीयू के मामले में, तो सिंगल कोर का स्कोर एवर सो स्लाइटली बढ़ा, लेकिन मल्टी कोर का स्कोर दो सौ पॉइंट से बढ़ गया है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे ये जो स्कोर है सिक्स सिक्स एट जीरो ये कब था देखिए यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर था। ये कौन सा अपडेट है, तो ये है सेवन डॉट सिक्स का ही पहला बेटा वर्जन। तो यहाँ पे उसके बाद थोड़ा कम हो गया था, जिसे मैंने आपको बताया था ये कंसर्निंग है, लेकिन अभी वापस इसको एप्पल स्टेबल पे लेके आ गया है और मल्टी कोर स्कोर सही कर दिया यहाँ पे, तो अच्छी बात है। और अगर हम और पुराने अपडेट में देखें उसके मुकाबले भी यहाँ पे जो मल्टी कोर स्कोर है वो ज्यादा ही है, सेवन डॉट जीरो डॉट थ्री का ये वाला जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कोर, और इसके बाद ये देख सकते हैं सेवन डॉट फाइव का स्कोर, तो उसके मुकाबले यहाँ पे बेटर ही स्कोर आपको देखने मिल रहा है, तो ये अच्छी बात। जीपीयू का बेंचमार्क देखते हैं, जीपीयू का स्कोर देखते हैं तो twenty two thousand nine thirty था और अभी है ट्वेंटी थाउजेंड ट्रिपल नाइन, तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड टच कर रहा है, जो कि पहले हम देख चुके कई बार ट्वेंटी थ्री थाउजेंड यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो जीपीयू का स्कोर तो स्टेबल ही है, twenty two thousand eight hundred, nine hundred या ट्वेंटी थ्री थाउजेंड एक जैसे ही समझ लीजिए। तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आनी चाहिए परफॉर्मेंस में। अब Battery की बात करते हैं दोस्तों, देखिए ये हमारा प्राइमरी डिवाइस नहीं है, हम iOS 18 पे चल रहे हैं, उसको ज्यादा कवर कर रहे हैं, फिर भी यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि ये वाला जो फोन है इसमें आपको Battery हेल्थ हंड्रेड परसेंट ही देखने मिलेगी, साइकिल काउंट देखिए फिफ्टी फाइव है, बच्चे इस्तेमाल करते गेम वगैरह खेलते हैं तो उस तरीके से टेस्टिंग भी हो जाती है, बाकी बहुत ज्यादा इस्तेमाल या सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाता तो Battery हेल्थ इसकी गिर भी सकती है आगे जाके, बट यहाँ पे फिर भी हंड्रेड परसेंट पे Battery हेल्थ है, तो Battery हेल्थ का कोई यहाँ पे जो इस अपडेट से रिलेशन नहीं है और ओवर रेटिंग करके ये अपडेट जो है आपकी Battery हेल्थ नहीं खाने वाली। और Battery लाइफ के बारे में जब फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा उसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा, उसमें ही आपको मैं बना के बता सकता हूँ। iOS 17.6 का फाइनल स्टेबल वर्जन कभी रिलीज होगा तो आपको नेक्स्ट वीक जुलाई का जो लास्ट वीक है उसके अंदर देखने मिलना चाहिए इंशाल्लाह। वहीं पे आपको जो है मंडे या ट्यूसडे को iOS 17.6 का फाइनल स्टेबल वर्जन देखने मिलेगा। आप अपडेट कर सकते हैं आते ही, ये बेटर रहेगा कि हमारे वीडियो का इंतजार कीजिए, क्योंकि क्या कुछ नया है, क्या उसमें स्पेशल है, क्या उसमें अच्छी बात है, क्या बुरी बात है, सारी चीजें मैं बताऊंगा, उसके बाद करेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। बाकी आपकी मर्जी, यहाँ पे आपको अपडेट देखने मिल सकता है। iOS 18 बेटा 4 भी रिलीज हो चुका है, डेवलपर बेटा 4, उसके बाद पब्लिक बेटा भी आ जाएगा बेटा 2, उसका वीडियो बना चुका हूँ, वो भी चेकआउट जरूर कर लेना, हमारे चैनल पे वो वीडियो भी मौजूद है। और यहाँ पे ये सारी कहानी थी iOS 17.6 की, क्या आपको अपडेट करना चाहिए अभी फिलहाल। अगर आप बेटा वर्जन पे थे 17.6 के तो कर लीजिए, नहीं थे तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि स्टेबल वर्जन जो कि यही है वो आपको अगले हफ्ते देखने मिलने वाला, तो अननेसेसरी क्यों जाके बेटा अपडेट करना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.